Hello friends, welcome to the new episode of Mania. My name is Jeet. So अभी हम बात करने वाले हैं the great indian kapil show के episode 2 के बारे में। तो देखिए, episode 1 मुझे काफ़ी disappointing लगा था, जो कि मैंने पिछले वीडियो में बोला था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। तो episode 2 देख के मैं इतना ही बोलूँगा कि ये एपिसोड देख के मुझे लगा कि ओल्ड kapil sharma show का जो एंटरटेनमेंट फैक्टर था या फिर जो एंटरटेनमेंट लेवल था वो कहीं ना कहीं इस एपिसोड में वापस आ गया है। मैं नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा entertaining एपिसोड था, पर फिर भी in compare to episode 1 this episode was far far entertaining. तो इस एपिसोड में rohit sharma, shreyas Iyer आए थे एज you know. और इस एपिसोड में जो मतलब क्या बोले, लाइक जो comedy पंचेस थे या फिर जो अलग-अलग जो सेगमेंट्स थे, लाइक Sunil Grover वाला सेगमेंट मुझे सबसे बेस्ट लगा। वो सेगमेंट इतना ज़्यादा entertaining था कि मतलब हंस हंस के पेट दुख गया मेरा। उसके बाद बाकी कीकू का जो सेगमेंट था या फिर कृष्णा का जो था वो भी entertaining था। तो ओवरऑल एपिसोड मुझे काफ़ी entertaining लगा। या फिर जो कपिल के साथ जो कॉन्वर्सेशन थे, कुछ कुछ जगह पे काफ़ी हंसी आई, जैसे वो मतलब, मतलब किसके साथ मतलब ड्रेसिंग रूम शेयर नहीं करना चाहोगे वो वाला जो क्वेश्चन था, या फिर बाकी और भी कुछ ऐसे क्वेश्चंस वगैरह थे या फिर ऐसे पंच लाइन्स थे जिस पे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। और बाकी लास्ट में जो क्रिकेट मैच वाला पोर्शन था वो भी entertaining ही था। तो ओवरऑल थ्रू आउट द एपिसोड मुझे काफ़ी एंटरटेनमेंट मिला और episode 1 से तो काफ़ी बेटर था। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा कि जैसे ओल्ड kapil sharma show में जो एंटरटेनमेंट फैक्टर था या फिर जो एंटरटेनमेंट लेवल था वो कहीं ना कहीं एपिसोड, इस एपिसोड में मतलब कहीं ना कहीं वो चीज़ वापस आ गई है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आशा करता है कि आगे के एपिसोड्स भी ऐसे ही entertaining हो। तो यही था मेरा ओवरऑल टेक। आपको कैसा लगा episode 2 कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you so much, bye bye.